याट आ गॉर्मेंट ऐसे पंगालet क कैसे पता करेंगे कि आपने आप स्कॉलर सिट यूप किए है promo चैजेशन अप्रूब हुआ है या फिर रिजार हुआ है याफिर अप्लिकेशन का स्टेटस किया है तो आईए हम कैसे चेक करेंगा, उसका step by step में बता रहा हूँ, आप ध्यान से सुने, मैं जो जो बता रहा हूँ, तो सबसे पहले आपको क्या करना किसी भी ब्राउजर में जाना है, वहाँ पे टाइप करना है, जो scholarship का official website है, मैं उसका link अपने video के description में भी देदूँगा, वहाँ से भी हो सकता है, तो आपको type करना है, WB, M, D, F, C, ये type करेंगे, पहला जो page आएगा, उस page पे click करेंगे, click करने के बाद से आपको, धीरे धीरे, मैं link के देदूँगा, वहाँ से फिर option create करना पड़ता है, scholarship.gov.in लिखना पड़ता है, WB, M, D, F, C, scholarship.gov.in, ये पूरा लिखना पड़ेगा, लिखने के बाद से ये page आजाएगा, नहीं तो आपको मैं direct description में link देदूँगा, वहाँ पर इसे आप direct इस page में पहुंच जाएगे, अब यहाँ पर आपको option है, track and application, इस पर आपको click करना है, अब जैसे इस पर click करेंगे, तो आप next page, इस page में पहुंच जाएगे, और इस page में आपको क्या करना है, सबसे पहले, जैसा कि मैंने बोला था, आपको क्या साच क कर रहा हूँ, इस पर आपको जाना है, एक और है, तो यह बहुत easy होगा, wbmdfc scholarship.org, ठीक है, इसे पर browser में type करेंगे, तो अब धीरे धीरे आप इस page में आ जाएगे, पहले उस page में आएगे, second page में आएगे, इस page में क्या करना आपको, अपका district, select करना, जिस भी district में है, उस करने के बाद, submit पर click करना, submit पर click करने के बाद से आप, जैसे कि suppose मैंने इसमें से एक district लिया, पस्चिम बर्दवान, उस पर हाथ रखा, click किया, फिर submit पर click किया, उसके बाद आपको यह page आ जाएगा, इस page में आपको क्या करना, simply, year of registration, यानि अगर आप इस साल भर रहे है, यहाँ पर लिखना होगा, 20 और 18, select कर लेंगे, फिर अपना district select कर लेंगे, फिर application ID जो आपको mobile में message के थुरू आया होगा, जो आपने mobile number दिया होगा, तो वो यहाँ पर type करेंगे, और अपना date of birth type करेंगे, और जो capture वहाँ पर रहेगा, उसको देख करके type करेंगे, और फिर वहाँ पर search वाले button पर click कर देगे, या फिर आपके mobile में जो arrow है, वो arrow वाले button पर click कर देगे, click करते ही, आपका detail आपके mobile में आ जाएगा, तो फिर से बता दूँ, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके किसी भी browser में जाना है, वहाँ type करना है, wbmdfc scholarship.org, उसके बास से आपको इस page में पहुचेंगे, वहाँ से आपको select कर लेना है, track and application, click करेंगे, तो फिर आपको district select करना है, select करके submit करना है, submit करने के बास से यहाँ पर आपका registration, year of registration district, application ID, DOB, date of birth, और capture fill करना है, search करना है, तो आप अपना scholarship का application status देख सकते हैं, इसी तरह का latest update पाने के लिए हम ज़्याद से ज़्यादा फ्रेंट सरकल मस्सेयर करें, thanks for watching